GTH News, आपकी ताकत।
हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र नवरात्रों से ही नई संवत का आरंभ हो जाता है और इसके आरंभ होते ही मिलता है सब हमारे जो जितने भी श्रद्धालु हैं उनको नव दुर्गा का आशीर्वाद। तो जैसा कि आज तीसरा दिन है नवरात्रि का, तो हमारे साथ है नारायण पंडित प्रमोद कुमार पांडे जी। इनसे जानते हैं कि तीसरे दिन के नवरात्रि में किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि तीसरे दिन में किस देवी की पूजा की जाती है?
तीसरे दिन का नवरात्रि हमारे देवी है चंद्रघंटा। इनका पूजन करने से एक तो शत्रु पर विजय प्राप्त होती है और रुकी मनोकामना सब पूर्ण होती हैं। और इनका पूजन रोली चावल कलावा और मिश्री मेवा का भोग लगाएं और इनका अगर इनको पंचामृत से स्नान कराएं अतिकुशन होती है। चंद्रमा को अर्घ दें, घंटा का पूजन करें तो जितनी भी मनोकामनाएं हैं सब माता चंद्रघंटा पूरी करती हैं।
तो किस मुहूर्त, कौन सा मुहूर्त होता है जिसमें हमें पूजा का शुरू करना चाहिए?
देखिए, सबसे का प्रातः राहु काल को बचा के, राहु काल को बचा दें और उसमें राहु काल सुबह प्रातः सात बजे से लेकर और ग्यारह बजे तक का पूजा का चंद्रघंटा देवी का शुभ समय होता है। उसके बाद फिर समय ज़्यादा अच्छा नहीं रहा, राहु काल वगैरह लग जाता है, तो राहु काल को बचा दें। बाकी सुबह बारह से पहले पहले पूजा का समय अच्छा मानते हैं और अच्छा होता है।
जो तीसरे दिन उपवास रखा जाता है उनमें किस चीज़ों का ध्यान रखा जाता है?
देखिए, उस दिन अन्न नहीं खाना चाहिए, फल लें, दूध लें और मीठा लें और हिसाब से लें। ये नहीं कि पूरे दिन खाते ही रहें। उपवास का मतलब होता है उपवास, ये नहीं कि भरपेट भोजन करें, अल्प आहार लें तो ज़्यादा खुश रहती है माता रानी। और जो भी खाएं पहले माँ का भोग लगाएं।
अगर हम बात करें कि किस मंत्र का हमें जप करना चाहिए ताकि घर में सुख शांति आए, श्रमित, सुख शांति रहे घर में।
सुख शांति के लिए एक दुर्गा का बहुत सुंदर मंत्र आपने प्रश्न किया है। सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वा साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। इस मंत्र का जाप करें।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें सब चीज़ें जानकारी देने के लिए। तो ये थी जानकारी तीसरे दिन के नवरात्रि की, हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। मैं मोनिका कुकरेती, कैमरा पर्सन श्री राधे कुंडू के साथ।